परिचय बच्चो आज हम पुषपी पादपों की शारीरिकी के बारे में जानेंगे सर पुषपी पादप क्या होते हैं? बच्चो ये बीज उत्पन करने वाले पौधे होते हैं जैसे की जिमनोईस्पम आधी हमें पुषपी पादप कहा मिल सकते हैं सर? पुष्पी पादक अनेक आवासों में रेगिस्तान से लेकर धुरुवी एक्षेत्रों तक पाई जाते हैं और इनमें पेड, जाड़ी और शाक शामिल हैं कोई मुझे पुष्पी पादप का उधारन दे सकता है तर, लेली, ट्यूलिप, क्रॉक्स, इत्यादी इसके उधारन हैं शाबाश, रमेश तुमने एकदम सही बताया इस पाट में आप पुष्पी पादप की शारीरिकी के बारे में जानेंगे उध्देश्य इस पाट के अंद में आप निम्र करने में सक्षम हो जाएंगे मेरिस्टमी और स्थाई उतक का वर्लन करना उतक तंत्र की व्याख्या करना दुई बीच पत्री और एक बीच पत्री पौधों की शारीरिकी की व्याख्या करना दुईतियक वृध्धी की चर्चा करना उतक शारीरिकी में पाधप अंगों की आंतरिक सनचना का अध्यन किया जाता है एक समान उद्भव और कारेवाली समान या आसमान कोशिकाओं का समोहूं उतक कहलाता है उतकों को दो प्रकार में वर्गी क्रित किया जा सकता है मेरिस्टमी उतक यानि विभज्य योति की उतक और स्थाई उतक मेरिस्टमी उतक अनिश्चित काल तक विभाजन करने में सक्षम तथा समान कोशिकाओं या निश्चित उतक उत्पन करने के लिए विभेदन करने वाली कोशिकाओं को उत्पन करने वाली छोटी कोशिकाओं से बने पादप, उतक, मेरिस्टमी उतक यानि विभज्य योत्य की उतक कहलाते हैं मेरिस्टेम जो जड तथा तने के वृद्धी करते बिंदूं के शीर्षपर होता है शीर्षस्त मेरिस्टेम कहलाता है ये लगातार विभाजन करता है जिससे प्रारोह तथा जड की लंबाई में वृद्धी होती है कलिका जो पत्ती के कक्ष से निकलती है, तथा शाखा, प्रारोह या पुष्प में विक्सित होने की ख्शमता होती है कक्ष ये कलिका कहलाती है यह शिर्ष्यस्त मेरिस्टेम से अलग उपस्तित होता है ये पर्व के आधार पर उपस्तित होता है उधारन के लिए घास और गेहुमें या पति के आधार पर प्रात्मिक मेरिस्टेम मेरिस्टमी कोशिकाएं जो प्रो मेरिस्टेम से उत्पन होती हैं प्रात्मिक मेरिस्टेम है शीर्ष मेरिस्टेम और अंतरवेशी मेरिस्टेम दोनों प्रात्मिक मेरिस्टेम है दुईतियक मेरिस्टेम या पाश्विय मेरिस्टेम ये प्रात्मिक स्थाई उतक से विक्सित मेरिस्टेम हैं ये किसी अंग के निर्मान की शुरुआस से उपस्तित नहीं होते हैं बलकि बाद में विक्सित होते हैं और दुईतियक स्थाई उतक बनाते हैं उधारन के लिए जणों के केम्बियम स्थाई उतक स्थाई उतक का निर्मान मेरिस्टमी उतक में विभाजन या विभेदन के कारण होता है। स्थाई उतक की कोशिकाएं जीवित या मृत, पथली भित्ती या मूटी भित्ती वाली हो सकती हैं। स्थाई उतक दो प्रकार के होते हैं। सरल उतक और जटिल उतक साधारण उतक सरल उतक प्रकृती में सजातिय होते हैं और संदचनात्मक तथा कारियात्मक रूप से समान कोशिकाओं के बने होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं पेरनकाइमा, कॉलनकाइमा और स्किलरिनकाइमा पेरनकाइमा की कोशिकाएं जीवित, मोटी भित्ती वाली होती हैं, इनमें स्परस्ट केंद रखोते हैं कोशिका भित्ती, सेलिलोज, हेमी सेलिलोज और पैक्तिक पदार्थों की बनी होती है कोशिकाओं में थोड़ा या ज्यादा अंतरा कोशिकी अफकाश होता है कोशिकाएं प्राया समव्यासी होती हैं लेकिन लंबाकार, कोलाकार और बहु भुजिये भी हो सकती है कॉलन काइमा यानि स्थूल कोण उतक कॉलन काइमा की कोशिकाएं मोटी भित्ती वाली जीवित लंबाकार कोशिकाएं है कोशिका भित्ती, सेलिलोस, हेमी सेलिलोस और पैक्टिक पदार्थों की बनी होती है भित्ती की मोटाई एक समान नहीं होती है भित्तियों पर प्राया साधारन गर्थ होते हैं कभी-कभी कॉलन काइमा कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट भी होते हैं ये यांत्रिक तथा जैव प्रकार के दोनों कायरे करती हैं। कॉलन काइमा तनन सामर्थि प्रदान करती हैं, जिससे वृद्धी कर रहे अंगों को लचीला पन और सहरा मिलता है। क्लोरोप्लास्ट युक्त कॉलन काइमा प्रकाश संसिलेशन का कायरे करती है। स्केलरेें काइमा यानि दृण ऊतक स्केलरें काइमा कोशिकाओं की कोशिका भित्ती तोवालि कोशिकाओं वह बने होते हैं तन्तुमय कोशिकाएं लम्बी संकीर्ण होती हैं, तथा दोनों सिरों पर नुकीली एवं लिगनी भूट मोटी भिर प्रान के पन्पार, कोशिका भित्ती में साधारन या परिवेशिद करतों होते हैं। जटिल उतक जटिल उतक सजीव एवं निर्जीव कोशिकाओं के बने होते हैं, जो अलग-अलग कारे करती हैं। जटिल उतक है, जो जटों से जल तथा पोशक पदार्थों को प्रारो एवं पत्तियों तक पहुचाते हैं। जटिल उतक है और चार विभिन प्रकार के तत्वों का बना होता है। वाहिनी काएं, वाहिकाएं, जायलम तंतू और जायलम परनकाइमा। जायलम के प्रकार वाहिनी काएं एकल वाहिनी की अत्तिधिक लंबी या नलिका कार कोशिका है, जिसमें कठोर, मोठी और लिगनी भूद भित्ती और एक बड़ी गुहा होती है। वाहिनी काएं, जड़ों से जल, हार्मोन, एवं विलैका परिवहन, तने, पत्तियों और पुष्पी भागों तक करते हैं। ये पाधप काएं को यांत्रिक सहारा प्रदान करते हैं। वाहिकाएं वाहिका एक लंबी बेलनाकार नलिकाकार सनचना है, जिसमें लिगनी भूद भित्ती और एक बड़ी केंदर गुहिका होती है। कोशिकाएं मृत्त एवं जीव द्रव्वे रहित होती हैं। छिद्रण प्लेटों की उपस्तिती के कारण ये वाहिनिकाएं की तुल्ला में जल और खनिश पदार्थों का परिवहन अधिक दक्षिता से करती हैं। ये पाधप काएं को यांत्रिक सहारा भी प्रदान करती हैं। जायलम के प्रकार जायलम तन्तू जायलम तन्तू लंबी, संकीन, मोटी और लिगनी भूत कोशिकाएं हैं। ये प्राया दोनों सिरों पर नुकीली होती हैं। जायलम तन्तू मृत्तिक कोशिकाएं हैं जायलम तन्तू जायलम और पादपकाएं को पूरी तरह से यांतरिक शक्ती प्रदान करती हैं जायलम प्रेनकाइमा जायलम में पाई जाने वाली पेरनकाइमा कोशिकाएं सजीव और समव्यासी होती हैं जाइलम परनकाइमा कोशिकाएं अधिकतर प्रात्मिक जाइलम और दुईतियक जाइलम में पाई जाती हैं जाइलम परनकाइमा कोशिकाएं भोजन संग्रहन का कारे करती हैं और उपर की ओर जल के सम्वहन में सहायता करती हैं प्रात्मिक जाइलम जड़ और प्रारोह शीर्ष्ट के प्रोकेम्बियम से प्रात्मिक वृध्धी के दौरान निर्मित जायलम प्रात्मिक जायलम कहलाता है। सबसे पहले बनने वाले प्रात्मिक जैलम को प्रोटो जैलम यानि आती दारू कहते हैं और ये विक्रित हो जाता है क्योंकि आसपास के उतक लंबे हो जाते हैं. जैलम जो अंत में निर्मित होता है मेठा जैलम कहलाता है. फ्लूएम फ्लूएम भी जैलम के समान समवहन उतक है जो कार्बनिक पदार्थों के समवहन के लिए जिम्मेदार है. प्रो केम्बियम से निर्मित फ्लूएम प्रात्मिक फ्लूएम कहलाता है और जो समवहन केम्बियम से बनता है दूईतियक फ्लूएम कहलाता है. फ्लुयम चार तत्वों का बना होता है चालनी नलिका तत्व, सहचर कोशिकाएं, फ्लुयम परनकाइमा और फ्लुयम तंतू फ्लुयम के प्रकार, चालनी नलिका तत्व, चालनी नलिकाएं नलिका जैसी संदचनाएं हैं, जो लंबा कार कोशिकाओं की बनी होती हैं लंबवत श्रिणियों में वैवस्थित और सहचर कोशिकाउं से जुड़ी होती हैं इनकी भित्ती, पतली और सेलिलोस की बनी होती है परिपक्व चालनी नलिका में केंदरक अनुपस्तित होता है लेकिन परिधिये साइटोप्लाज्म तथा बड़ी रस्थानी उपस्तित होती है चालनी नलिका का मुख्यकार पत्तियों से तैयार खादे पदार्थों का नीचे की और संचयन अंगों तक और उसके बाद उपर की और विक्सित होते क्षेत्रों तक परिवहन है फ्लोयम के प्रकार सहचर कोशिकाएं सहचर कोशिकाएं विशिष्ट पेरनकाईमी कोशिकाएं हैं सघन साइटोप्लाज्म और सुसपस्ट केंद्रक इनकी विशेष्टा है और ये NGS-POM के फ्लोयम में निकट वर्ती चालनी नली का तत्र के साथ सथी रहती है फ्लेम परेंकाइमा कोशिकाएं सजीव परेंकाइमी कोशिकाएं हैं जो आकार में बेलनाकार, उबगोलाकार या बहुफल किये हो सकती हैं कोशिकाओं में सघन साइटोप्लाज्म और केंद्रक होता है तथा कोशिका भित्ती सलिलूस की बनी होती है फ्लेम तन्तू अतिधिक लंबे, अशाकित तथा नुकीले होते हैं इनके सिरे कोई की तरह होते हैं इनकी कोशिकावित्ती सरल परिवेशिद कर्द के साथ काफी मोठी होती है परिपक्व होने पर ये तन्तू अपना जीव द्रवे नश्ट कर केम रिथ हो जाते हैं उतक्तंत्र उतक्तंत्र की निमनलिकी तीन श्रिणियों को सपस्ट रूप से पहचाना जा सकता है बाहे तवचिये उतक्तंत्र, भरण या मौलिक उतक्तंत्र, समवहनी उतक्तंत्र बाहे तौचिये उतक तंत्र बाहे तौचा पादपकाई का सबसे बाहरी आवरण है, जो बाहे वादवरण के सीधे संपर्क में होता है। यह लंबी एक दूसरे से सठी कोशिकाओं का बना होता है, जो बिना किसी अंत्रा कोशिकिये अवकाश के एक अखंड सतह बनाती है। बाहे तौचा की बाहरी भित्ती मूटी होती है और प्राया बाहे तौचिये कोशिकाओं में स्रावित किये जाने वाले मुमिये पदार्थ के निक्षेपन द्वारा निर्मित क्यूटिकल द्वारा ठकी होती है। मरू दीभद पौधों में म्यूटिकल सबसे मूटी होती है बाहे तवचिये उतक तंत्र रंद्र बहुत छोटे छिद्र होते हैं जो पौधे के हरे वाईविये भागूं विशेश रूप से पत्तियों की बाहे तवचा में पाए जाते हैं प्रतेक रंद्र का छिद्र द्वार कोशिकाएं कहलाने वाली दो स्थेम के आगार की कोशिकाओं द्वारा घिरा रहता है द्वार कोशिकाएं सजीव होती हैं और इन में क्लोरोप्लास्ट होता है भीद्री भित्ती बाहे भित्ती से अधिक मोटी होती है द्वार कोशिकाएं रंद्र छिद्रों के खुलने और बंध होने के क्रम को नियमित करती हैं अधिकतर पौधों की बाहे तवचा में तवचा रोम या रोम कहलाने वाली अतिवरिध्या होती हैं जो अपने आकार, संदचना और कर में स्पस्ट रूप से भिन्न होती हैं तवचा रोम अतिधिक जल की हानी को रोखते हैं तवचा रोम बीजूं एवं फलों के संदख्षन प्राकीर्णन में साहिता करते हैं जणों की बाहे तवचा में मून रोम विशिष्ट क्षेत्र मून रोम क्षेत्र में होते हैं ये मृदा से जल और खनी जुविलियन का अफ्शोशन करने के अतिरिक्त पादप काय को मृदा में इस्थिर रखने में महतपून भूमी का निभाते हैं भरन उतक तंत्र पादप काय का मुख्य आकार बनाते हैं इसमें बाहे तवचा और सम्वहन बंडल को छोड़ कर सभी उतक शामिल हैं इस उतक तंत्र का प्रातमिक कार्रे खादे पदार्थों का संग्रहन और निर्माण है एक बीच पत्री तने में भरण उतक वलकुट, परिरंब और पित में विभेदित नहीं होता है। दुई बीच पत्री तने, दुई बीच पत्री जणों और एक बीच पत्री जणों में भरण उतक वलकुट, परिरंब और मज्जा या पित का बना होता है। सम्वहनी उदक तंत्र अक्षिका केंद्री इस्तंभ अर्थात जड़ और तना रंभ कहलाता है, जो अनेक सम्वहन बंडलों का बना होता है, जो सम्वहनी उदक तंत्र बनाते हैं. सम्वहन बंडल में जायलम, फ्लोयम और कैंबियम भी होते हैं, यदि जायलम और फ्लोयम के बीच कैंबियम उपस्तित है, तो इसे खुला सम्वहन बंडल कहा जाता है, उधारण दूई बीच पत्री यदी जायलम और फ्लोयम के बीच कैम्बियम नहीं है तो इसे बंद समवान बंडल कहा जाता है उधारण एक बीच पत्री जायलम और फ्लोयम के विन्यास के अनुसार समवान बंडल दो प्रकार के होते हैं अरिय और सहयक्त जब जाइलम और फ्लॉम एकांतर तरेके से भिन्न तरिज्या पर वैवस्तित होते हैं, तब ऐसे समवहन बंडलों को अरिये कहते हैं जब जाइलम और फ्लुयम समान त्रिज्याओं पर उपस्तित होते हैं, तो इस प्रकार के समवहन बंडल संयुक्त समवहन बंडल कहलाते हैं. दूई बीच पत्री तथा एक बीच पत्री पौधों की शारी रिकी, दूई बीच पत्री मूल, बाहे तौजा, ये सबसे बाहरी परत है, वलकुठ इसमें पत्ली भित्ती वाली पैरन कायमी कोशिकाओं के कई परते होती हैं, इनके बीच में अत्यधिक अंत्रा कोश की अंतस्त्वचा, वलकुठ की सबसे भीत्री परत अंतस्त्वचा है, जो पूरी तरह से रंभ द्वारा घिरी होती है, अंतस्त्वचा की कोशिकाओं में कैस पैरी पत्तियां कहलाने वाला विशिस्ट स्थूलन होता है, परिरंभ, ये मोटी भित्ती वाली पैरन कायमी कोशि और अर्ये होते हैं, अर्थात, जायलम और फ्लॉयम भिन्ने त्रिज्याओं पर इस्थित होते हैं, प्रोटो जायलम सदेव केंद्र से दूर और मेटा जायलम केंद्र की ओर इस्थित होते हैं, जायलम की इस दशागो बाहे आदिदारु कहते हैं, कंजंक्टिव उतक जायलम और फ्लोयम बंडलों के बीच इस्थित पेरनकाइमा कंजंग्टिव उतक बनाती है. पित ये जड़के केंदर में एक छोटा क्षित्र घेरता है और पेरनकाइमी कोशिकाओं का बना होता है. एक बीच पत्री मूल बाहे तवचा, ये मूल की सबसे बाहरी परत है, जिस पर अनेक रौम होते हैं. वलकुट बाहे तवचा के नीचे बहुँ सतरिये पेरनकाइमी उतक उपस्तित होता है, जिसमें अनतरा कोशिकी स्थान होता है और ये वलकुट है. अनतस्त्वचा वलकुड की सबसे भीत्री परत अंतस्त्वचा है, अंतस्त्वची ये कोशिकाएं पीपाकार होती हैं, जिनमें कैसपरी पट्टियां बिलकुल नहीं होती और भित्ती मोटी होती है परिरंभ ये एक पंक्ती में वैवस्तित होता है और पेरन काइमा का बना होता है समवहन बंडल, समवहन बंडल बहु आदी दारुक, अरिये और बाहे आदी दारुक होते हैं फ्लेम पेरन काइमा अनुपस्तित होती है कंजंक्तिव उतक जैलम और फ्लेम के बीच इस्थित पेरन काइमी कोशिकाओं का बना होता है पित ये बड़ी होती है तथा दूर-दूर इस्थित पेरन काइमी कोशिकाओं की बनी होती है जिसमें प्रचुर मात्रा में स्टार्च कर्ण होते हैं दुई बीच पत्री तना अनुप्रस्त काट में निम्नलिकिस सनरचनाएं होती है बाहे तवचा बाहे तौचा तने की सबसे बाहरी परत है ये कोशिकाओं की एकल परत की बनी होती है और क्लोरोप्लास्ट की कमी होती है बाहे तौचा पर बहु कोशिकिये रोम और रंधर पाये जाते हैं वलकुट इसे तीन क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है अधस तौचा, ये बाहे तौचा के ठीक नीचे इस्तित होती है सामान वलकुट, ये अधस तौचा के भीतर इस्तित होता है और मोटी भित्ती वाली पेरन काईमी कोशिकाओं की कुछ पर्तों का बना होता है वलकुट का मुख्यकार भोजन का संग्रहन है अंतस तौचा, ये वलकुट की सबसे भीतरी परात है परिरंब, परिरंबु पेरन काईमी और स्कलरन काईमी दोनों कोशिकाओं की बनी एक विशम परात है ये अंतस तौचा और समवहन बंडलों के बीच इस्तित होती है समवहन बंडल ये अंतस्त वचा के भीतर एक घेरे में वैवस्थित होते हैं मजजा किरने कुछ परतें या दो समवहन बंडलों के बीच स्थेत बड़ी बहुपुजीये कोशिकाएं मजजा किरने होती हैं पिथ, ये कोशिकाएं खादे पदार्थों तथा जल का संचाई करती हैं। एक बीज पत्री तना पाहे तौचा, ये मोटी क्यूटिकल वाली सबसे बहरी एकलपरात है। बहु कोशिकी ये रूम अनुपस्तित होते हैं। अधस तौचा, ये स्केलरेन काईमी कोशिकाओं की बनी होती है। राया दो तीन परत मोटी होती है और बाहे तौचा के नीचे इस्थित होती है। भरण उतक अधस तौचा के नीचे पैरेन काईमी कोशिकाओं का संपून द्रवेमान भरण उतक बनाता है। भरण उतक में समवहन बंडल बिखरे रहते हैं। समवहन बंडल प्रतियक समवहन बंडल पैरन कायमी होता है और बंडल आच्छत कहलाने वाले स्कलरन कायमी कोशिकाओं के आच्छत से घिरा होता है। ये आच्छत समवहन बंडलों के उपरी और निचले भागों पर अत्यथिक विक्सित होती है। समवहन बंडल, संयुक्त, वाहे फ्लोयमी, मध्या दिदारुक और बंद होते हैं। पित और रंब एक बीच पत्री में अटेक्टो स्टील पाहि जाती है। ये अत्यथिक विक्सित रंब है। एक बीच पत्री तनों में एक समान पित्थ उपस्दित होती है। प्रिष्टाधार दुई बीच पत्री पत्ती उपरी बाहितोचा ये एक दूसरे से जुड़ी एक समान इस्तरीय पेरनकायमेटी कोशिकाउं की बनी सबसे बाहरी परात है। कोशिकाउं की बाहरी भित्ती पर क्यूटिकल होती है। रंद्र और क्लोरोप्लास्ट नहीं होते हैं। निचली बाहित वचा ये पदली क्यूटिकल वाली पेरन काइमेटी कोशिकाओं की एक एकलपरात है और इन में अनेक रंद्र होते हैं क्लोरोप्लास्ट केवल दौर कोशिकाओं में ही उपस्तित होते हैं निचली बाहेतवचा गैसों के विनेमे में सहायता करती है इस गक्ष के माध्यम से चलवाश्प की हानी होती है प्रिष्टाधार पत्ति यानि दूई बीच पत्त्री पन मध्यों तक उपरी और निचली बाहेतवचा के बीच स्थित उतक पन मध्यों तक कहलाते हैं ये दो क्षित्रों में विभाजित है खंब उतक कोशिकाएं लंबी होती हैं और उपरी बाहे तवचा के साथ नब्बे अंश का कोण बनाती है इनमें क्लोरोप्लास्ट भी होता है कोशिकाओं में अंत्रा कोशिकी ये अवकाश नहीं होता है और वे प्रकाश संशलेशन में भाग लेती है पंजी परनकाइमा ये खंब उतक के नीचे पाई जाती है पंजी परनकाइमा की कोशिकाएं लगभग गोलाकार या अंडाकार होती है तथा अनियमित क्रम में वैवस्थित होती है कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट और अंत्रा कोश की अवकाश भी होता है अंत्रा कोश की अवकाश गैसों के विस्रण में सहायता करता है समवहन बंडल समवहन बंडल बही फ्लोयमी और बंद होते हैं ये स्पंजी परनकाइमा में विखरे रहते हैं मद्देशिरा के समवहन बंडल सबसे बड़े होते हैं. प्रतेक समवहन बंडल के चारों ओर पेरन कायमी कोशिकाओं को एक आच्छद उपस्तित होता है, जो बंडल आच्छद कहलाता है. समदूई पाश्व एक पीच पत्री पत्ती बाहे तवचा उपरी और निचली बाहे तवचा पेरन कायमी कोशिकाओं की बनी होती है. बाहे तवचा की कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है. उपरी और निचली बाहे तवचा दोनों पर रंद्र उपस्तित होते हैं. द्वार कोशिकाएं बाहे तवचे ये कोशिकाएं हैं जिनमें क्लोरोप्लास्ट होता है उपरी बाहे तवचा में कुछ बड़ी कोशिकाएं समोहों में पाई जाती हैं जो आवर्द कोशिकाएं कहलाती है पन मध्यो तक पण मध्योतक खंब और स्पंजी पेरन काइमा में विभेदित नहीं होता है। ये कोशिकाएं लगभग गोला कार होती हैं और छोटे अंतरा कोशिकिये अफ़काश को घेटी हैं तथा अनियमित धन से वैवस्तित होती हैं। इन कोशिकाएं में क्लोरोप्लास्ट होता है। समवहन बंडल कुछ समवहन बंडल छोटे और कुछ बड़े होते हैं। प्रतेक समवहन बंडल के चारों और पेरन काइमी कोशिकाएं की आच्छद उपस्तित होती है। समवाहन बंडल, संयोक्त, बाही फ्लोयमी और बंद होते हैं। दुईतियक व्रिध्थी चक्रियता या पाश्विये मेरिस्टेम से दुईतिय उतक के निर्मान द्वारा पौधे के अक्ष की परीधी में होने वाली व्रिध्थी दुईतियक व्रिध्थी है। दुईतियक व्रिध्थी उतक दो प्रकारके होते हैं। समवाहन केम्बियम और कारक केम्बियम। समवाहन केम्बियम एक पाश्विये मेरिस्टेम है जो दुईतियक व्रिध्थी बनाता है और जायलम एवं फ्लोयम के बीच इस्तित होता है। केम्बियमी छले का बनना दूई बीच पत्री तने में समवहन बंडल संयुक्त बही फ्लुयमी और खुले होते हैं और एक छले में वैवस्तित होते हैं समवहन बंडलों में जायलम और फ्लोयम के बीच उपस्तित कैम्बियम पूलिय या अंतापूलिय कैम्बियम कहलाता है मज्जा किरणों की कुछ कोशिकाएं मेरिस्टेमी हो जाती हैं और वे अंत्रापूलिय कैम्बियम कहलाती हैं ये दोनों Cambium एक साथ मिलकर समवहन Cambium या Intrastellar Cambium का पून चल्ला बनाते हैं. Cambium चल्ली की क्रिया समवहन Cambium का चल्ला बाहरी और भीत्री दोनों तरफ की कोशिकाओं को काड़ता है. बाहरी कटी कोशिकाओं दुईतियक फ्लोयम है और भीत्री कटी कोशिकाओं दुईतियक जायलम है. कटी हुई दुईतियक जायलम की मात्रा दुईतियक फ्लोयम से अधिक होती है और इस प्रकार दुईतियक उतक के निर्मान के साथ घेरे या व्यास में वृध्धी होती है जो दुईतियक वृध्धी कहलाती है केम्बियम कोशिकाएं आयतकार, पतली भित्ती वाली, जीव द्रव से पून और मेरिस्टेमी क्रियाशीरिता वाली होती है दुईतियक उतक में वृध्धी के साथ साथ प्रात्मिक जायलम और प्रात्मिक फ्लोयम दप जाते हैं कुछ स्थानों पर केम्बियम, दुईतियक जायलम और दुईतियक फ्लोयम नहीं बनाता है, बलकि जायलम और फ्लोयम के बजाए पैरन काईमी कोशिकाओं को बनाता है इस प्रकार ये कोशिकाएं दुईतियक जायलम से दुईतियक फ्लोयम तक अखंड पट्टियां बनाती हैं और दुईतियक मज्जा किरने कहलाती हैं. बसंत दारू तथा शरत दारू बसंत रितू में केम्बियम की सक्रियता अधिक हो जाती है और इसका रण कास्ट तत्व चौड़ी गुहिका के साथ आकार में बड़े हो जाते हैं. इसके अतरिक्त मात्रा अधिक होती है और बसंत के मौसम में निर्मित दुईतियक जायलम या कास्ट बसंत दारू कहलाती है. शरत रितू में केम्बियम की सक्रियता कम हो जाती है और कास्ट तत्व संक्री गुहिका के साथ आकार में छोटे हो जाते हैं. इसके अतरिक्त ये मात्रा में कम हो जाता है और शरत रिदू में निर्मित काष्ट को शरत अथवा पश्चदारू कहते हैं बसंत दारू और शरत दारू वार्शिक वले बनाते हैं रिद्दारू तथा रस्तारू कास्ठिये पेडों में तने के केंद्रिये भाग का रंग गहरा होता है ये भाग, रेजिन, टैनिन, गूंद के निक्षेपन और टायलोसिस के निर्मान की कारण कठोर और सख्त हो जाता है ये केंद्रिये कठोर सख्त और गहरा भाग रिद्दारू बनाता है वाहिकाओं में ताइलोसिस के निर्मान के कारण रिददारू के समवहनकारे बंद हो जाते हैं और इसलिए रिददारू यांतरिक रूप से कारे करती है रिददारू का उप्योग प्राया फनीचर बनाने में किया जाता है तने का बहरी भाग हलके रंका और मुलाइम होता है जो जल और खरिच पदार्तों का समवहन करता है और ये रिददारू कहलाता है इस कास्ट का उप्योग पल्प वुट टूल हैंडल्स आधी बनाने में किया जाता है कार्क केम्बियम कुछ कास्टिये पौधो में रंब के बहरी भाग में नए उतकों के निर्मान द्वारा उनके अक्ष की परिधी में भी वृत्धी होती है ये नए उतक परिचर्म कहलाते हैं परिचर्म तीन उतकों की बनी होती है कागजन ये मेरिस्टेमी कोशिकाओं की एकल परत का बना होता है ये दूइतियक पार्श्वीय मेरिस्टेम भी कहलाता है जो अधस त्वचा या बाहे वलकुट की स्थाई सजीव कोशिकाओं से उत्पन हो सकता है कोशिकाओं आयताकार और अरिये धन से चप्टी दिखती है काग ये कोशिकाओं बाहर की ओर की कागजन कोशिकाओं के स्पर्श रेखिये और परिनतिक विभाजन के परिणाम सोरूप बनती है ये कोशिकाओं एक दूसरे से सटी रहती है और प्रारंभ में इनमें पतली सलीलोस की भित्तियां होती हैं जब वे परिपक्व हो जाती हैं तो धीरे धीरे सजीव पदार्थ नश्ट हो जाते हैं और कोशिकाएं, अरिये, उर्द्वाधर या स्पर्श रेखिये रूप से लंबी हो जाती है सुबेरेन कहलाने वाले वसीय पदार्थ के विक्सित होने के कारण कोशिका भित्ति मूटी हो जाती है सुबेरेन जल के लिए अभित्य है कागस्तर पतली भित्ति वाली कोशिकाओं की पड़तें काग जन के अंदर की ओर बठकर कागस्तर बनाती हैं इस परत की कोशिकाएं सजीव होती हैं और इन में सेलिलोज कोशिका भित्ती होती है। ये डूतियक वलकुड भी कहलाता है। कुछ प्रजातियों की इन कोशिकाउंट में क्लोरोप्लास्ट और स्टार्च भी हो सकता है। चाल वलक समवहन केंबियम के बाहर की तरफ के सभी उतक चाल वलक बनाते हैं। चाल वलक के दो भाग होते हैं। बाहरी चाल वलक कारक केंबियम के बाहर की तरफ इस्थित सभी उतक बाहरी चाल वलक कहलाते हैं। भीत्री चाल वलक कारक कैम्बियम और संवहन कैम्बियम के बीच वाला क्षित्र भीत्री चाल वल्क कहलाता है वातर रंद्र वातरंद्र चाल वल्क में बने च्षित्र होते हैं, जिनसे होकर गैसों का आधान प्रदान होता है प्रतेक वातरंद्र में कार्क केम्बियम, कार्क कोशिकाएं उत्पन ना करके अनियमित पैरन कैमी कोशिकाएं बनाता है जो अत्यधिक अंत्रा कोशिकी अवकाश के साथ दूर-दूर व्यवस्तित होती है ये धेर पूरक कोशिकाएं कहलाता है जड़ों में दुईतियक वृध्धी पौधों के वृध्धी करते वाईविय भागों को शक्ती प्रदान करने और जल एवं खनिश पदार्थों की जरूरतों को पूरा करने के लिए जडों में दुईतियक वृध्धी महतपून है एक बीच पत्री जडों में दुईतियक वृध्धी नहीं पाय जाती है ये समवहन केंबियम और कार्ग केंबियम की सक्रियता की कारण होती है क्या आप जानते हैं? एडल्ट स्टेम सेल डिसकवरी के लिए नोबल पुरसकार इस वर्ष चिकिस्सा के लिए ब्रिटेन और जापान के वग्यानिकों को उनकी खोज कि वयस्क कोशिकाओं को पुना भुरून जैसी स्टेम कोशिकाओं के रुपांतरित किया जा सकता है इसके लिए नोबल पुरसकार प्रदान किया गया कैमरे जिस्थित गर्डान संस्थान के जौन गर्डान और क्योटो विश्विद्याली की सीनिया या मनाका ने उस उतक को बनाने के तरीकों की खोचकी जो बुरून से कोशिकाओं को एक गत्र करने की आविशक्ता के बिना ही बुरून ये कोशिकाओं की तरहा कारे करेगा सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्शेप में दोहराएं समान उत्पत्ती और समान कारे करने वाली समान या आसमान कोशिकाओं का समूँ उतक कहलाता है उतक दो प्रकार के होते हैं मेरिस्टमी और स्थाई सरल उतक प्रकृती में समझातिये होते हैं और सनचनात्मक केवं कारियात्मक रूप से समान कोशिकाओं के बने होते हैं। सरल उतक तीन प्रकार के होते हैं, पैरन काइमा, कालन काइमा और इसकलेरन काइमा। जटिल उतक सजीव और निर्जीव कोशिकाओं के बने होते हैं, जो अलग-अलग कारे करते हैं। जटिल उतक दो प्रकार के होते हैं, जायलम और फ्लोयम उतक तंत्र की तीन श्रिणिया हैं, जो बाहे तवचिये, भरण और सम्वहन उतक तंत्र हैं सक्रियता या पाश्विये मेरिस्टेम से दुईतियक उतक के निर्मान त्वारा पौधे के अक्ष की परिधी में होने वाली वृध्धी, दुईतियक वृध्धी कहलाती है बसंत में केंबियम की सक्रियता अधिक होती है और शरद रितू में केंबियम की सक्रियता कम हो जाती है बसंत दारू और शरद दारू वार्शिक वले बनाते हैं समवहन केंबियम के बाहर इस्थित तभी उतक चाल वल्क बनाते हैं